हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी काम की चीज बताने जा रहा हूं जो आपके बहुत ही काम आएगी। अगर आपको कोई भी Smartphone खरीदना है, कोई भी गैजेट्स खरीदना है, खास तौर से ये Smartphone के लिए है, लैपटॉप के लिए है, लेकिन मैं आपको यहां पर जो उदाहरण दूंगा वो एक Smartphone का दूंगा कि अगर आपको एक अच्छा Smartphone खरीदना है तो आप कैसे उसको बहुत अच्छी तरीके से, बहुत अच्छे डिजाइन में, बहुत अच्छे फंक्शन के साथ, स्पेसिफिकेशन के साथ और बहुत ही सस्ते में खरीद सकते हैं। इस वीडियो में यही बताने की कोशिश करूंगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, वहां पर क्लिक कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको इस तरह की और भी लेटेस्ट वीडियो देखने को मिलती रहे हमेशा सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको आपका बजट याद होना चाहिए कि आपका कितना बजट है, आप कितने बजट का फोन खरीद सकते हैं। मैक्सिमम बजट डिसाइड कर लीजिए कि 10 का खरीद सकता हूं, 12 तक खर्च कर सकता हूं, 15 तक कर सकता हूं, 7000 कर सकता हूं, 6000 कर सकता हूं, 5000 कर सकता हूं। तो सबसे पहले बजट डिसाइड कर लीजिए। दूसरी जो चीज है वो है आप ये फोन क्यों खरीदना चाहते हैं। हर किसी की रिक्वायरमेंट अलग होती है। कोई बिग डिस्प्ले वाली फोन खरीदना चाहता है फिल्में देखने के लिए, सीरियल देखने के लिए, नेटफ्लिक्स देखने के लिए, यूट्यूब देखने के लिए। कोई फोन इसीलिए खरीदता है जो उसका बजट रहता है, सबसे अच्छा कैमरा उसको उस बजट में चाहिए होता है। कोई फोन इसलिए खरीदता है उसको स्टोरेज ज्यादा चाहिए होती है, उसको रैम ज्यादा चाहिए होती है। तो आप किस लिए खरीद रहे हैं आप ये देख लीजिए। अगर आप गेम ज्यादा खेलते हैं तो आपको ग्राफिक्स ज्यादा अच्छा चाहिए, प्रोसेसर ज्यादा अच्छा चाहिए, रैम ज्यादा अच्छी होनी चाहिए, स्टोरेज कम रहे, कैमरा कम रहे तो भी चल जाएगा, स्क्रीन थोड़ी सी छोटी भी हो तो भी चल जाएगा अगर ग्राफिक्स और प्रोसेसर और रैम अच्छे हैं तो, क्योंकि बजट भी देखना है। अब आते हैं सारी चीजों पर। अगर आपको रैम ज्यादा चाहिए तो आप रैम ज्यादा वाला फोन देख सकते हैं उस बजट में। Storage option, camera quality, graphics card, processor, इन चीजों पर आप एक मन बना सकते हैं कि इतने प्राइस में जो आपने प्राइस डिसाइड किया है उतने प्राइस में कौन से फोन में क्या चीजें ज्यादा आ रही हैं जो मेरे रिक्वायरमेंट के लिए हैं। यानी अगर मैं गेम के लिए ले रहा हूं तो ग्राफिक्स कार्ड किसका ज्यादा अच्छा है इतने ही पैसों में, किसका प्रोसेसर अच्छा है, किसमें रैम ज्यादा अच्छी है, और उसके बाद एक्स्ट्रा बचता है तो किसमें कैमरा ज्यादा अच्छा है, ये आप देख सकते हैं। बहुत सारे लोगों को बिग स्क्रीन वाली फोन चाहिए होता है, तो बिग स्क्रीन का अगर फोन ले रहे हैं तो आप नॉर्मल सी बात है कि आप उस पर गेम खेलेंगे कभी-कभी और अधिकतर आप उस पर फिल्में देखेंगे, नेटफ्लिक्स, यूट्यूब देखेंगे, तो वहां पर आप बैटरी का कॉम्बिनेशन बना सकते हैं कि बैटरी, क्योंकि बिग स्क्रीन में थोड़ी सी बैटरी ज्यादा लगेगी तो बिग स्क्रीन वाला फोन में थोड़ा बैटरी बैकअप और अच्छा हो जाए तो आपका फिल्में देखने का मजा और दुगना हो जाए। तो ये आप डिसाइड करके ऐसे फोन 3-4 लिस्ट मतलब लिख सकते हैं। आप लिख लीजिए, क्योंकि इससे बहुत ही आसानी होगी और कम बजट में बहुत ही अच्छा फोन अपने लिए, अपने लायक बहुत ही कम प्राइस में ले सकते हैं। कम प्राइस में कैसे लेना है वो मैं आपको आगे बताता हूं। अब आपने जो तीन चार फोन की लिस्ट बनाई है, अब आपके पास पूरा टाइम है कि आप उसका रिव्यू वीडियो देख लीजिए, रिव्यू पढ़ लीजिए, Website से जाके भी पढ़ लीजिए। Website पे बहुत सारी अच्छी डिटेल मिलती है, वहां पर आपको पूरा अच्छी तरह से लिखा रहता है, वो भी पढ़ लीजिए। उसका जो एडवांटेज है, डिसएडवांटेज है, नेगेटिव चीजें हैं, वो पढ़ लीजिए, देख लीजिए उन तीनों चारों फोन में, ताकि आपको कोई किसी फोन में कोई नेगेटिव चीज ज्यादा है, अगर आपने ले लिया, गलत सेलेक्ट कर लिया है, तो आपको वो चीजें पता चल जाए। तो रिव्यू वीडियो, अनबॉक्सिंग वीडियो और Website पे ब्लॉग द्वारा आप उसकी जानकारी ले सकते हैं। आजकल तो नेट फ्री है, तो आप ये थोड़ा सा रिसर्च कर सकते हैं जो तीन चार फोन की लिस्ट आपने बनाई है। और रिव्यू अनबॉक्सिंग में अधिकतर उसको देखिए जिसका वो प्रोडक्ट स्पॉन्सर नहीं है, जो अपने पैसों से खरीद के बनाया है या स्पॉन्सरशिप नहीं है। जब आप तीन चार लोगों का रिव्यू देखेंगे, तीन चार वेबसाइटों पे पढ़ेंगे, Website पे भी पढ़ना बहुत जरूरी है, मैं आपको बता दे रहा हूं। आप सोच रहे होंगे कि मैं दसियों वीडियो देख लूंगा, लेकिन Website पे क्या होगा, आपको पॉइंट टू पॉइंट लिखा हुआ मिल जाएगा उसकी चीजें, और कुछ एक्स्ट्रा ही मिल जाएगा वीडियो से भी। तो आप ये डिसाइड कर लीजिए। अब आपका जो तीन चार फोन है, जो आपने चार फोन छांटे हैं, उसमें से दो फोन ऐसे लगेंगे कि ये ज्यादा अच्छे हैं, इन दो फोन में थोड़ी थोड़ी कमियां हैं। तो अब वो जो दो फोन हैं, अब उसको आपको कैसे लेना है, आपको पैसे कैसे बचाने हैं। ऑफलाइन भी ले सकते हैं, ऑनलाइन भी ले सकते हैं, लेकिन यहां पर क्या होता है, बहुत ऑफलाइन जाएंगे तो ऑफलाइन वाला दुकानदार ये कहेगा कि ऑनलाइन का ज्यादा गारंटी नहीं होता है, फोन कैसा भी आ सकता है, डब्बा खाली भी आ सकता है, डिलीवरी नहीं भी मिल सकती है। दोस्तों ये चीजें बात की चीजें हैं। आप अगर ऑफलाइन मार्केट से फोन लेके जा रहे हैं, वो टूट के गिर भी सकता है और भूल से हाथ से नीचे डब्बा गिरा, कोई बाइक चढ़ गई तो भी खराब हो सकता है। तो आगे की चीजें मत सोचिए कि वो खराब हो जाएगा, मुझे डब्बा नहीं मिलेगा, मुझे ये नहीं मिलेगा। ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही माध्यम से लिए हुए किसी भी फोन पे उतनी ही गारंटी वारंटी मिलती है और कुछ भी नहीं होता। लेकिन दोनों जगह आप कंपेयर कर सकते हैं कहां पे आपको डिस्काउंट ज्यादा मिल रहा है। इसके अलावा ऑनलाइन में समय समय पर उनके कुछ ईयर्स होते हैं, कुछ महीने होते हैं, कुछ चीजें होती हैं, कुछ इवेंट्स होते हैं, कुछ फेस्टिवल होते हैं, उस पर कुछ ज्यादा ही डिस्काउंट मिलता है। तो आप उस टाइम पे अगर फोन खरीदेंगे तो आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों जगह डिस्काउंट चलता रहता है, आसानी से मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप किसी का credit card, debit card use करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल सकता है। जरूरी नहीं कि आपके पास ही क्रेडिट कार्ड होना चाहिए, आपके पास ही डेबिट कार्ड होना चाहिए, आप किसी दूसरे का भी मांग के इस्तेमाल कर सकते हैं और उसको वो पैसे एडवांस में ही दे सकते हैं, उसके अकाउंट में ट्रांसफर करते सकते हैं या हैंड टू हैंड दे सकते हैं। अगर उसके कार्ड से खरीदेंगे तो आपको सेल तो एक्स्ट्रा मिलेगी ही, उसके अलावा भी हर कार्ड पर पांच से दस परसेंट की छूट होती है। तो आप अपने बजट में ही एक अच्छा फोन ले सकते हैं और आप सस्ता भी ले सकते हैं। गारंटी वारंटी दोनों जगह से खरीदी हुई फोन पर आसानी से मिलती है। इस तरह से आप अपने बजट के अनुसार सबसे अच्छा फोन ले सकते हैं। यही बहुत तरीका अच्छा होता है एक फोन लेने का। आपको पछताना भी नहीं पड़ेगा क्योंकि आप सारी चीजें पहले ही देख सके हैं, कंपेयर कर चुके हैं इस रेंज में जितने भी फोन है और जो फीचर्स आपको चाहिए आपने वही फोन खरीदा है। तो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है वहां पर क्लिक कर दीजिए और आपका कोई भी कमेंट है कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ लीजिए, मैं रिप्लाई जरूर करूंगा, जवाब जरूर दूंगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली बार एक और लेटेस्ट वीडियो के साथ।